चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाएँगे मटर मशरूम। तो मैंने 250 ग्राम मशरूम ली हुई है। इसको अच्छे से धो लेते हैं। मैंने बाउल के अंदर पानी डाल लिया है। आधी छोटी चम्मच नमक डाल देते हैं और मशरूम को डाल देते हैं। पाँच मिनट पानी के अंदर ही रहने देते हैं। पाँच मिनट हो चुकी है। मैंने मशरूम को कट कर लिया है। बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक बाउल मटर लिया हुआ है, एक प्याज, दो टमाटर। मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी है, एक चम्मच तेल डाल देते हैं। तेल गर्म हो चुका है, मैंने चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली हुई, ये डाल देते हैं। दो अदरक के टुकड़े, दो हरी मिर्ची, चार काली मिर्ची, तीन लौंग, दो इलायची। प्याज को भी डाल देते हैं। प्याज को कुछ देर फ्राई कर लेते हैं। प्याज फ्राई हो चुका है, टमाटर को डाल देते हैं। आधी छोटी चम्मच नमक भी डाल देते हैं। टमाटर प्याज को सॉफ्ट होने तक पका लेते हैं। टमाटर प्याज सॉफ्ट हो चुके हैं, गैस को बंद कर देते हैं। ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। तो मैंने जार में डाल लिया है, प्यूरी बना लेते हैं। मैंने टमाटर प्याज की प्यूरी बना ली है, सब्जी बनाना शुरू करते हैं। मैंने फिर से सेम कढ़ाई रख दी है, एक चम्मच सरसों का तेल डाल देते हैं। तेल गर्म हो चुका है, तेज पत्ता डाल देते हैं, आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं, प्यूरी को डाल देते हैं, मिक्स कर देते हैं, मसाला डाल देते हैं, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ये भी डाल देते हैं, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, मिक्स कर देते हैं। मसाले को दो मिनट अच्छे से पका लेते हैं, ढक्कन लगा के पका लेते हैं। दो मिनट हो चुकी है, मसाला पक चुका है। मटर को डाल देते हैं, मटर को कुछ देर पका लेते हैं सॉफ्ट होने तक। मैंने मिक्स कर दिया है। मैं एक छोटा बाउल पानी का डालती हूँ। आप ग्रेवी कम ज़्यादा भी कर सकते हो। मिक्स कर देते हैं। मटर सॉफ्ट हो चुके हैं। मशरूम डाल देते हैं। मिक्स कर देते हैं। मशरूम को मैंने मिक्स कर दिया। पाँच मिनट ढक्कन लगा के पका लेते हैं। गैस को मीडियम कर देते हैं। पाँच मिनट हो चुकी है, ढक्कन हटा के देखते हैं। मटर मशरूम की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। गैस को बंद कर देते हैं। मटर मशरूम की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। इस तरीके से आप घर पर ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। चैनल के ऊपर पहली बार हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।